हाँ, तो जैसा कि आप सबको पता है कि 20 दिन के लिए स्कूलें बंद कर दी गई है, ठीक है। हाँ, कोई एक आध जगह स्कूल खुल रही होगी, बाकी 20 दिन की छुट्टियाँ कर दी है। तो इस 20 दिन का आपको बहुत ज़्यादा यूज़ करना है। खूब सारे स्टूडेंट अभी भी क्या है, निकम्मे हो रखे हैं, प्रॉपर निकम्मे हो रखे हैं। वो इलेवंथ क्लास को यूँ समझ रहे हैं कि इलेवंथ में क्या पढ़ना, ठीक है। और ख़ास तौर से खूब खूब सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं, वो कहते हैं कि ह्यूमैनिटीज़ या आर्ट्स सब्जेक्ट लिए तो आर्ट्स में क्या पढ़ना। तो आज का आज की सेशन जो होगा वो आर्ट्स वालों के लिए भी है, साइंस वालों के लिए भी, कॉमर्स वालों के लिए भी है। इलेवेंथ क्लास को इलेवेंथ मत समझो, ये फ्यूचर है आपका। कोई थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास के अंदर थोड़ी ना हो आप। किस हिसाब का कंपटीशन है, लाखों की भीड़ है। आप जब आओगे तो मुझे लगता है करोड़ों की भीड़ हो जाएगी। वहाँ आपको खेलना है, लेना है एक हज़ार को, फॉर्म भरे जाएंगे पचास लाख। आपका अंदाज़ा है कि हज़ार जने कहीं पर भी हो जाते हैं। किस लेवल का कंपटीशन है, उसको फाइट करना होता है। ज़रूरी नहीं है कि लेकिन आप कम परसेंटेज बने वगैरह, वो वो कोई ज़रूरी नहीं है परसेंटेज नाइन्टी एट्टी नाइन्टी बने, नाइन्टी फाइव बने, नाइन्टी नाइन्टी एट बने, लेकिन पढ़ना आपका धर्म है। पढ़ पढ़ो तो सही, आप पढ़ ही नहीं रहे हो, पढ़ ही नहीं रहे हो। मैंने सेवन डे आपका विंटर वैकेशन प्लान लाया, मैं खूब सारे स्टूडेंट ने टेस्ट दिए, लेकिन खूब सारों ने नहीं भी दिए, तो भुगतेंगे वो, उनका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। इतनी आपको वेल फैसिलिटी, घर बैठे फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ मिल रहा है, उसके बावजूद नहीं पढ़ रहे हो आप, इतना निकम्मे हो जाओगे तो फिर आपकी लाइफ तो आप खुद बर्बाद कर रहे हो। वो आप खुद डिसाइड कर लेना आपको करना क्या है। एक मिनट बैठ के सोचना कि मैं क्या करूँगा अगर नहीं पढ़ूंगा तो, ठीक है। इसलिए हमेशा ध्यान रखो, इलेवंथ क्लास इलेवंथ क्लास नहीं है, फ्यूचर है, मजबूत कर लो इसको। NCERT कोर्स बहुत नंबर वन कोर्स होता है। इसकी सारे इलेवंथ की जो भी आप सब्जेक्ट आपके पास, चाहे वो साइंस हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ को इतना सॉलिड कर लो, या फिर आपके पास ह्यूमैनिटीज़ या वो तीन सब्जेक्ट हो इतना सॉलिड कर लो, और हिंदी और इंग्लिश की ग्रामर को सॉलिड कर लो। कम से कम सौ बार पढ़ोगे तब जाके कोई चीज़ें याद होती है। पूरी रिविजन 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 करना पड़ता है। और 10th तक के तो सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे, संस्कृत को छोड़ दो भले, सारे ही पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। वो तो NCERT कोर्स आपको पढ़ना ही पड़ेगा जब भी आपको टाइम मिलता है। अभी छुट्टियों में अगर एक, एक दो घंटा दे सकते हो तो 10th की मैथ्स पूरी कर लो, मैंने पूरी करा रखी है। साइंस कर लो कुछ सिलेक्टेड, लेकिन मैथ्स तो कर ही लो, क्योंकि मैथ्स से फिर आपको ह्यूमैनिटीज़ वालों को बता रहा हूँ, मैथ वाले तो साइंस मैथ वाले और उन प्रैक्टिस हो जाएगी, लेकिन आपका कहीं मैथ्स से दूरी ना बन जाए, क्योंकि मैथ्स तो हर सब आजकल कर दी सब में, वो चीज़ ध्यान रखनी है। और जो भी निकम्मा पढ़ना है वो छोड़ दो और पढ़ना शुरू कर दो, मैं आपको स्पेशली कह रहा हूँ। बाकी आप जानो, समझाना हाथ होता है, इतना कोई नहीं कहेगा, इतना मेरे जितना शायद कोई सोचता भी नहीं होगा I think, ठीक है। सब कॉपी पेस्ट है। अब मेरी बात को ये ध्यान से सुनना है कि आपको करना क्या है, बिल्कुल शानदार इस 20 दिन के अंदर कैसे स्टडी करनी है, कैसे कवर करना है। अगर अभी भी नहीं कवर किया तो कैसे कवर करना है। मैं आपके लिए कुछ बहुत ही प्यारा सा प्लान लेके आया हूँ। एक तो वो जो थोड़ा जल्दी उठ सकते हैं, एक थोड़ा जल्दी नहीं उठ सकते, कोई इशू हो सकता है उनके लिए, क्योंकि उनको सोना ज़्यादा पसंद है, वो अलग अलग इच्छा हो सकती है। तो मैं दोनों टाइम आपको एक बार बताऊंगा किस हिसाब से पढ़ना है। मैथ, साइंस, कॉमर्स सबके लिए टाइम टेबल है, बिल्कुल ईमानदारी से इसको आप फॉलो करो, शानदार तैयारी हो जाएगी, सब कुछ किया जा सकता है, ठीक है। ये मत सोचो कि स्कूलें बंद होगी, फ़ायदा नहीं है, नुकसान ही है, इसमें क्या हुआ है, लेकिन आप इसको फ़ायदे में कन्वर्ट कर सकते हो। ज़रूरी है कि स्कूल जाना ही, आप भी तो पढ़ सकते हो, आपकी हेल्प हो रही है इतने सारे यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें मिल रही है, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि मैं प्लान बताता हूँ आपको। मॉर्निंग के दो, ठीक है। मॉर्निंग के दो प्लान बताऊंगा, दोनों मैं अलग अलग लिख देता हूँ और दोनों के बेनिफिट और दोनों के टाइमिंग वगैरह आराम से सुनना मेरे साथ के साथ, ठीक है। तो मॉर्निंग का जो प्लान ए है वो तो अपना थोड़ा थोड़ा उसी से रिलेटेड है, लेकिन अब फुल डे का बनाया मैंने, ठीक है। कि जैसे आपको मॉर्निंग में बिल्कुल अच्छा, पहली बात ये है कि खूब सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि यार ठंड बहुत है, ठीक है, अपने आप को इतना मत पंपोड़ो, पंपोड़ लिया बहुत हो गया, अब उठो वहाँ से गुदड़ी से बाहर निकल के आपको टेबल मैच जो होती है उस पर आके बैठ पढ़ना है, ठीक है। चाहे अगर आपको कुछ ठंड लग रही है शॉल वगैरह ओढ़ के बैठ जाओ, लेकिन बैठना टेबल पर ही है, ठीक है। ऐसा नहीं पढ़ाई हुई, रजाई गुदड़ों में कभी भी पढ़ाई नहीं होती। तो अब आपको ये समझना है कि मॉर्निंग में आपको चार बजे उठ जाना। इधर प्लान छः वालों का ही बता दूंगा, चार से लेके सात, पूरी बात समझना, फिर थोड़ा आधे घंटे का ब्रेक जिसमें आप ब्रेकफास्ट वगैरह दूध कुछ ले सकते हो, फिर वापस साढ़े सात से, पूरी बात समझना, साढ़े सात से हो जाएगा आपके साढ़े दस, ठीक है, साढ़े दस। ये तीन घंटे, पूरी बात समझना, क्या पढ़ना है वो भी बताऊंगा, कौन से टाइम में क्या पढ़ना है, और ये तीन घंटे। इधर मैं बात करूं तो यहाँ आ जाते हैं अपन छः बजे, छः बजे जो चार बजे नहीं उठ सकता, हालांकि उठना तो चार ही चाहिए लेकिन नहीं उठ सकते साहब, लाट साहब हैं तो कोई बात नहीं, आप नौ बजे, छः से नौ हो जाएगा ये तीन घंटे, और नौ से थोड़ा ब्रेक हो जाएगा ना आधे घंटे का, तो ब्रेक हो जाएगा तो साढ़े नौ से आप ले सकते हो साढ़े बारह पी एम, ठीक है। ये हो जाएंगे तीन घंटे, ये छः घंटे की स्टडी तो ये हो गई। पूरी बात को समझना, फुल डे प्लान है क्योंकि स्कूल तो जाना नहीं है। और कुछ अगर अदर, कुछ स्टूडेंट ये भी कहते हैं हम काम करते हैं घर का काम, कम थोड़ा कम कर दो, टाइम अब कम है, ठीक है, थोड़ा एडजस्ट करो, काम हम नहीं करना, अब कोई मामूली हेल्प भी कर दी तो उससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, लेकिन ज़्यादा नहीं। ये हो गया। अब क्या करना है, अगर आप इस टाइम उठ के पढ़ते हो या फिर इस टाइम उठ के पढ़ते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट नींद भी आएगी, ये तय है। खूब सारे कहते हैं हमें नींद नहीं आती, इसका मतलब आप पढ़े ही नहीं कभी उठ के ढंग से, इस पर जोर तो पटको ही थक जाएगा, एक लिमिट होती है इसकी भी। तो साढ़े दस से लेके, पूरी बात समझना, साढ़े दस, ये जो मैं टाइम का ऐसे जो डॉट बना रहा हूँ वो सिर्फ स्टडी का, बाकी ब्रेक का वो, वो है, ब्रेक का टाइम है, ठीक है। तो साढ़े दस से लेके आपके पास में बारह बजे का टाइम है, ठीक है, बारह बजे तक, बारह बजे तक इसमें आपको क्या करना है, देखो हमेशा आपको स्टडी करनी है तो घर वालों का मत देखो, घर वाले कब सो रहे हैं कब उठ रहे हैं, आपका टाइम अलग ही होगा, आपका शेड्यूल अलग होगा, आपका रूम भी अलग होगा, कोशिश करना रूम भी अलग हो। इस टाइम पर आपको नहाना प्लस खाना ये सब करके बारह बजे तक फ्री हो लेना है, ठीक है। और फिर आपको बारह से लेके बारह से लेके दो पी एम, दो घंटे बिल्कुल प्रॉपर तरीके से सो जाना है, ठीक है, ये आपको सोना है।
सोना है, ठीक है, यहाँ आपको सो जाना है और वापस आपको लग जाना है टू पी एम से लेके फाइव पी एम। कब क्या पढ़ना है वो भी सुनना, अभी बताऊंगा कब क्या पढ़ना है। दो से पाँच ये जो तीन घंटे हैं फिर स्टडी के हो गए, ठीक है। और फिर दो से पाँच के बाद में आधा घंटा, ज़्यादा नहीं क्योंकि ज़्यादा से थक जाओगे, पाँच से साढ़े पाँच तक या फिर साढ़े पाँच से छः तक, वो आपकी इच्छा है। आप थोड़े से स्पोर्ट्स को देना आधा घंटा, जैसे कोई नॉर्मल एक्टिविटी जो भी आप कुछ करते हो, बैडमिंटन जो भी वाट कुछ भी कर सकते हो नॉर्मल, ठीक है, वो कर देना, थोड़ा सा स्पोर्ट्स को देना है। फिर साढ़े पाँच के बाद में फिर साढ़े पाँच लग जाना है, साढ़े पाँच से लेके आठ बजे तक, एट पी एम, ठीक है। ये आपके पास हो गए ढाई घंटे, आठ हो गया। फिर आठ से नौ वापस आपका डिनर हो जाएगा, ठीक है, आठ से नौ आपका डिनर हो जाएगा। बहुत प्रॉपर फॉलो करना है। आठ से नौ डिनर वगैरह कर लिया, जो भी एक घंटा बहुत है। फिर आपको वापस नौ बजे लगना है, ठीक है, नौ बजे लगोगे, nine P M to ten thirty P M, ये हो गया आपका डेढ़ घंटा। पूरी बात सुनना। इधर जो छः बजे उठ रहा है वही अपना साढ़े बारह से दो बजे तक, ठीक है, टू पी एम, वही नहाना खाना, ठीक है, हो जाएगा। फिर आप साढ़े दो से two P M to four P M आप यहाँ सो जाना, ठीक है। और वही चार बजे मैंने घर वालों के साथ में चाय पी लेना, चार बजे उठ जाना, ठीक है। Four P M, four P M to seven P M आपका स्पोर्ट्स कैंसिल होगा क्योंकि स्पोर्ट्स के लिए आपके पास टाइम नहीं है। वैसे भी जो लेट उठते हैं वो खेल खेल सकते ही नहीं। और सात से लेके सेवन पी एम टू साढ़े आठ, ठीक है, साढ़े आठ पी एम, डेढ़ घंटा यहाँ में निकालिया आपने। फिर आपको खाना वगैरह खाना है, ठीक है, तो साढ़े आठ से लेके साढ़े नौ तक हो जाएगा आपका, या नौ साढ़े नौ तक आपका ये हो जाएगा। नाइन थर्टी लिखना चाहिए वैसे, मैंने आपको ये साढ़े आठ लिख दिया, वैसे नाइन थर्टी लिखना चाहिए, ठीक है, तो आप थोड़ा एडजस्ट कर लेना, बात वही है। तो ये हो गया आपका, ठीक है, ये किसका टाइम हो गया आपके डिनर का टाइम हो गया। अब साढ़े नौ तक डिनर हो गया, साढ़े नौ के बाद में nine thirty to nine thirty to eleven thirty, ठीक है, ये वापस आपके दो घंटे। इस तरीके से आपका दोनों का टाइम टेबल मैंने लिख दिया। जो लेट भी हो सकते हो, छः के बाद में फिर उठना ही मत, सोए रहना, फिर क्या करना है उठ के, ठीक है। तो ये दो टाइम आपके पास में है। और अब करना क्या है, किस टाइम कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना चाहिए, ये बड़ी मायने रखती है बात। तो एक काम करना, अच्छा पहले टोटल टाइम भी आप चाहो तो लिख देता हूँ मैं। टोटल स्टडी टाइम कितना हो गया, टोटल स्टडी टाइम वो हो गया आपके तीन घंटे, तीन तीन छः, छः और तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, बारह, साढ़े बारह घंटे हो गए, साढ़े बारह घंटे, साढ़े बारह घंटे स्टडी हो गए बहुत प्रॉपर। और आप सो भी अच्छा खासा रहे हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है कि जैसे साढ़े ग्यारह मतलब बारह बजे तक सो रहे हो तो बारह से छः, छः घंटे ये हो गए, दोपहर में तो आठ घंटे सोना भी हो रहा है आपका, बिल्कुल सही है, आठ घंटे आप सो रहे हो, बीच में रेस्ट मैंने जोड़ी नहीं, ठीक है। चलो इधर भी टाइम तेरह घंटे पढ़ने का हो रहा है, ठीक है, तेरह घंटे आपके स्टडी का हो रहा है और आठ साढ़े सात घंटे, सात से आठ घंटे आपका इधर भी सोना हो रहा है, ठीक है। बहुत प्रॉपर है, बहुत शानदार टाइम टेबल। अब आपको करना है कि इसको बिल्कुल फॉलो करना है। देखो एक मैं फिर बता दूं आपको, किसी भी सक्सेस, एक सक्सेस मंत्र बताता हूं आपको, किसी को अगर सक्सेस होना है जिस भी फील्ड में, तो दिन में चौबीस घंटे होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आप पढ़ते कितना भी, जैसे दस घंटे पढ़ते हो, दस घंटे पढ़ो, लेकिन चौदह घंटे उसके माहौल में जब रहोगे ना तब सिलेक्शन होगा। मतलब ज़रूरी क्या हो गया कि दस घंटे पढ़ते हो लेकिन चौदह घंटे उसके माहौल में रहना है, मतलब उसमें जीना है, तब उसमें उसमें सिलेक्शन होता है। इसका मतलब यह कि चौबीस घंटे, कोई कहता है ना कि चौबीस घंटे पढ़ता है, मतलब वो चौदह घंटे उसके माहौल में रहता है, या फिर चौदह घंटे पढ़ता है, दस घंटे फिर माहौल, मतलब चौबीस घंटे माहौल में रहता है, उसके बारे में सोचता है या सोचती है। सोने से पहले उसके बारे में सोचना है कि सुबह उठते मुझे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, क्या करना है, मतलब उसी के माहौल में रहना है, समझ गए, सिलेक्शन तब होता है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना है, हमेशा मॉर्निंग में वो सब्जेक्ट पढ़ा करो जिसको लर्न करना हो, हमेशा लर्न मॉर्निंग बहुत बढ़िया होता है। और कुछ चीज़ें अगर मुश्किल लग रही हो उसको लिख लिया करो, लिख लिख के याद कर लो, कोई पैराग्राफ याद कर लिया, कोई चैप्टर आधा लेसन याद कर लिया, उसको लिख लो। जैसे मॉर्निंग में मैं आपको साइंस वालों को बता दूं तो साइंस वाले मॉर्निंग में लर्नर सब्जेक्ट जो आपको वैसे तो आपको अच्छा लगे जो लेना है, लेकिन आप केमिस्ट्री ले सकते हो, ठीक है, केमिस्ट्री थोड़ी थोड़ी एक तरीके से रटने वाली है कुल मिला के। और आर्ट्स वाले जो ह्यूमैनिटीज़ वाले हैं वो आप मॉर्निंग के अंदर History ले सकते हो, जिसके पास History है, ठीक है, History ले सकते हो, या फिर History नहीं है तो पॉलिटी ले लो। पॉलिटी में दोनों ही बातें हैं, इंटरेस्टिंग बहुत है, आर्टिकल्स भी है, कुछ बातें ऐसी इंटरेस्टिंग, और मैंने इतने शानदार पावर बता रखा है तो और भी मज़े आएंगे आपको। इस तरीके से मॉर्निंग के अंदर आपको चाहे कोई सा भी कॉमन लिख रहा हूँ, मॉर्निंग वाला तीन घंटे में चाहे चार से सात वाले हो चाहे छः से नौ वाले हो, एक सब्जेक्ट लर्न कर लो ले लो। फिर इस टाइम पर जो दूसरा वाला टाइम है तीन घंटे, ये तीन घंटे, चाहे ये वाला हो चाहे ये वाला हो, इन तीन घंटों के अंदर आपको क्या लेना, थोड़ा सा ठीक ठाक सब्जेक्ट लेना है, जिसमें जैसे मैथ्स वाले से मैथ्स ले लेंगे, क्योंकि थोड़ी सी थक भी जाओगे, तीन घंटे पढ़े हो, मैथ्स में तो कोई थकावट होती नहीं है, लिख लिख के होना तो मैथ्स कर लोगे। और जो ये हैं ह्यूमैनिटीज़ वाले, यहाँ पर इकोनॉमिक्स है तो इको ले सकते हो, या पॉलिटी History है तो History वाले वो वाले या पॉलिटी ले सकते हो, भाई जिसने History वाले ली वो पॉलिटी ले लो, जिसके पास पॉलिटी है तो इको ले लो, ऐसा ले लो तो थोड़ी इंटरेस्टिंग हो, क्योंकि इको में भी बहुत सारी कुछ मैथ्स की बातें हैं, कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी और ईजी होती है।
ऐसा कुछ सब्जेक्ट ले लो। उसके बाद में क्या करना है, आप वापस चार से सात आते हो दोपहर बाद, बिल्कुल फ्रेश माइंड वापस, क्योंकि सो के उठते हो दिमाग बिल्कुल फ्रेश शानदार है। यहाँ पर फिर लर्न करने वाला सब्जेक्ट ले लो। जैसे यहाँ आपने Geography ले ली, Geography में बहुत सारी बातें लर्न करने वाली, फैक्चुअल बातें बहुत है, सब कुछ मैटर उसमें, चाहे वो मैप हो कोई सा भी हो, वो ले लिया। और ये वाले लोग ले लेंगे फिजिक्स, ठीक है, फिजिक्स ले लेना है क्योंकि फिजिक्स में भी थ्योरी भी है और न्यूमेरिकल्स भी है और ठीक इंटरेस्टिंग है, कुछ बातें याद भी करनी होती है, बहुत सारी बातें हैं। या फिर मॉर्निंग में फिजिक्स ले तो यहाँ केमिस्ट्री ले लेना, बात एक ही है। Geography वाले Geography ले लो, फिजिक्स ले लो, या फिर अगर कोई लिटरेचर जिसके हैं, चाहे वो हिंदी लिटरेचर हो चाहे वो इंग्लिश लिटरेचर हो, वो लिटरेचर ले लो, लर्न करने वाला सब्जेक्ट, ये ध्यान रखना सबसे, क्योंकि हमेशा सो के उठने जो फ्रेश माइंड रहता है उसकी बात अलग होती है, ये ध्यान रखना। और सात से साढ़े आठ, अब मेन सब्जेक्ट तीनों हो चुके, तीनों मेन सब्जेक्ट, और वो भी तीन तीन घंटे। अब ज़रूरी नहीं है कि तीनों तीन दिन फॉलो करो, हो सकता है आपको कोई लगे कि नहीं यार आज तो फुल डे अगर साढ़े पाँच छः घंटे एक केमिस्ट्री चला दूँ ना पूरा चैप्टर हो जाएगा, हाँ कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो, कोई बॉन्डिंग नहीं है कि ऐसा करना ही पड़ेगा, लेकिन ऐसा ठीक रहता है कॉम्बिनेशन। और ये क्योंकि अभी बीस दिन की तो बात है, अब आप स्कूल खुलने के बाद इतना टाइम मिलेगा भी नहीं। अब ये जो डेढ़ घंटा है यहाँ आप इंग्लिश को दो, इंग्लिश को देना ही देना है, इंग्लिश मस्ट है। इंग्लिश को मजबूत करो, ग्रामर को तो हंड्रेड परसेंट है, आपके टॉपिक नहीं आ रहा तो भी कर लो, टेंस कर लो, एक्टिव पैसिव कर लो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कर लो, मॉडल्स कर लो, ये सारी बातें बहुत काम आएगी आगे। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी कम है, जितनी करोगे उतनी कम है। फिर ये जो नौ से साढ़े ग्यारह का टाइम है, डेढ़ घंटा यहाँ मिलता है, तो यहाँ आप थोड़ी सी तो पढ़ लो हिंदी, वैसे तो हिंदी मैंने करवा दी तो वहाँ टेस्ट जाके दे लेना, हिंदी पढ़ लो और टाइम मिल जाता है तो कुछ आपका और भी कोई होमवर्क वगैरह नॉर्मल आधा घंटा, क्योंकि हिंदी तो वैसे आधा घंटा ही बहुत है, चालीस मिनट, और कुछ एक्स्ट्रा कर लिया। अब मेरी बात सुनना, ये टाइम वाले सो रहे हैं बारह बजे, मतलब बारह बजे से टाइम कर रहा हूँ मैं, साढ़े ग्यारह तो सो जाओगे लेकिन बारह बजे तक नींद आ जाएगी। तो साढ़े ग्यारह बाद में, ध्यान से समझना, दोनों के बारे में लिख रहा हूँ मैं, साढ़े ग्यारह के बाद में ग्यारह पैंतालीस तक जो ये पंद्रह मिनट हैं, पंद्रह मिनट इन टाइम टेबल वालों की, और ये बच्चे सो रहे हैं साढ़े दस, साढ़े दस से लेके आपकी ये वाली पंद्रह मिनट, दोनों के अलग अलग पंद्रह पंद्रह मिनट लिए मैंने। इसमें आपको सोने से पहले ये डिसाइड करके सोना है कि मुझे मॉर्निंग में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, वरना सुबह सुबह उठ के ये डिसाइड करने में टाइम निकल जाता है आधा घंटा कि क्या पढ़ूँ, वो पढ़ूँ या चैप्टर वो पढ़ूँ वो पढ़ूँ, ऐसा नहीं करना। सेलेक्ट करके सो जाओ कि ये इस पेज नंबर से, उसको चाहे बुक को खोल के या फिर उसके अंदर कुछ लगा के सो जाओ कि मुझे उठते ही ये वाला टॉपिक डन करना है। और उसके बाद में शेड्यूल फिक्स कर लो तीनों चारों का ही, पाँच है ना ये चार पाँच सब्जेक्ट, पाँचों का कर लो कि मुझे इस अगले नेक्स्ट डे ये करना है, बस उठते ही पढ़ना शुरू। डेली सोते टाइम पंद्रह मिनट अपने बारे में सोच के कि मुझे ये करना है, मेरा इतना हो चुका, ये मैंने टेस्ट दिया, और टेस्ट ज़रूर देना है। अब मेरी बात सुनिए टेस्ट को, अब मैं थोड़ा साइंस की तरफ, तो साइंस वालों को, कॉमर्स वालों को तो हिंदी इंग्लिश पढ़ाऊंगा, बाकी तो आप समझते हो ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट को पढ़ा रहा हूँ अभी।
तो हिंदी इंग्लिश के तो टेस्ट आपके हो रखे हैं, आप जाके देख लेना। इंग्लिश के दो टॉपिक और कराने मैं करवा दूंगा कभी भी और उसका टेस्ट ले लूँगा, सबके काम आएंगे। वापस ह्यूमैनिटीज़ की वालों की बात करता हूँ, आर्ट्स वालों की। तो अब आपको क्या करना है, चाहे वो पॉलिटी हो, क्योंकि पॉलिटी मोस्टली लगभग खत्म होने वाली, खत्म करूँगा इसको पहले। पॉलिटी और History भी स्टार्ट करें अपन जल्द वापस सेकंड चैप्टर, चाहे पॉलिटी हो चाहे History हो चाहे Geography हो। हो सकता है टाइम मिला तो इसको भी स्टार्ट कर देंगे। मैं बिजी बहुत हूँ इसलिए मैं वही टॉपिक ज़्यादा देखूँ, सीधी सी बात है, वो थोड़े से टाइम कम है तो मैं टॉपिक वो कराना चाह रहा हूँ जो मेरे सिलेबस के हैं, थोड़ा ठीक रहेगा। इतनी बात आप समझ पा रहे हो, क्योंकि काफ़ी टाइम बहुत ही कम मिलता है। तो ये जो सब्जेक्ट है इनमें आपको फोकस रहना है। और मैं आपको एक टेस्ट सीरीज़ का भी वीडियो डाल दूंगा कल, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ का मतलब जैसे एम सी क्यूज़ को टेस्ट सीरीज़ में नहीं आते, टेस्ट सीरीज़ कौन से तीन मेन सब्जेक्ट की है ना, कि इनमें कैसे कैसे टेस्ट कौन से आप लर्न करना शुरू कर दो। चैप्टर वन से मैंने आपको टाइम टेबल दे रखा है, उस अकॉर्डिंग कर रहे होंगे आप, अब और ज़्यादा टाइम मिल जाएगा। तो मैं आपको टेस्ट सीरीज भी डाल दूंगा कि किस दिन टेस्ट होगा। इसके अंदर क्या होंगे, एम सी क्यूज़ तो होंगे नहीं, क्योंकि वो तो अपन ले चुके हैं हर चैप्टर के पीछे, वो तो होंगे ही होंगे, वो तो वो सिस्टम अलग है, वो तो नोट्स में आते हैं। टेस्ट में आपकी जैसे वन लाइनर, ठीक है, वन लाइनर क्वेश्चन या फिर फोर टू फाइव लाइन वाले, और एक हो जाएंगे लॉन्ग बड़े। तो मतलब इस तरह के क्वेश्चन वाले जो जो एग्जाम में प्रॉपर पैटर्न से होता है उससे आपका टेस्ट हो जाएगा। किसका कब टेस्ट है वो आपको मैं प्लान बता दूंगा, ठीक है। तो बहुत अच्छी आपको प्रिपरेशन करनी है, बहुत ही शानदार प्लान है आपके लिए। बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं, ये चीज़ें बार बार क्या इतना फोर्स कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे सामने प्रॉब्लम फेस होती है वो आपके सामने ना हो, क्योंकि अभी आपको मजबूत करना है। और आप बहुत अगर सिविल सर्विसेज की तरफ जाना है तो आपने बहुत सही सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है, वरना आगे जाके फिर इनको फिर से पढ़ना बड़ा मुश्किल होता है, जैसा कि मेरे सामने प्रॉब्लम फेस हो रही है, तो वो प्रॉब्लम आपके सामने फेस ना हो, ठीक है। तो इसलिए इस प्लान को मॉर्निंग उठते ही आपको फॉलो करना है, कल से ही बिल्कुल मस्ट है, ये करना ही करना है। तेरह चौदह घंटे पढ़ाई कर रहे हो, सात आठ घंटे सो रहे हो, थोड़ी बहुत स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी हो रही है, बस ऐसे रहो, पढ़ाई के माहौल में रहो, सोचते रहो अपने एग्जाम के बारे में वगैरह, ठीक है। तो आप सभी के एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, आप बहुत अच्छा कुछ करेंगे, ठीक है, ओके।